Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं TCI express share के बारे में या कंपनी के बारे में। तो ये कंपनी देखो लॉजिस्टिक कंपनी है और ये स्टॉक को मैंने लिया है लॉन्ग टर्म के लिए। तो लॉन्ग टर्म के लिए लेने का आ, मकसद क्या है मेरा और क्यों लिया, क्यों अच्छा लगा ये स्टॉक, इसके फंडामेंटल कैसे है, सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ ये वीडियो के अंदर। तो वीडियो एंड तक देखो और वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। तो सबसे पहले TCI express, ये कंपनी यहाँ पर देख सकते हो क्या करती क्या है। तो सरफेस एक्सप्रेस यानी यहाँ पर मैं नीचे एग्जाम्पल के साथ दिखा देता हूँ सारी चीज़ें, ठीक है। सरफेस एक्सप्रेस यानी होता है गाड़ियों से, ठीक है, ये जो इनकी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं उससे आ, माल या चीज़ें या प्रोडक्ट यहाँ पर डिलीवर करती है, पहुँचाती है, ठीक है। तो सरफेस सरफेस एक्सप्रेस है। डोमेस्टिक एयर एक्सप्रेस, तो एयर एक्सप्रेस भी है इनका, यहाँ पर देख सकते हो। तो ये एयर एक्सप्रेस यानी एरोप्लेन से, प्लेन से, तो एयर एक्सप्रेस डोमेस्टिक डोमेस्टिक भी है, इंटरनेशनल भी है, यानी बाहर कंट्रीज़ के अंदर भी माल यहाँ से लेके जाती है, ठीक है। और रेल एक्सप्रेस भी है तो रेलवे से भी जाता है। ई कॉमर्स जो वेबसाइट्स है, ई कॉमर्स की साइट्स है, उनके लिए भी उनके लिए भी चीज़ें ये बाहर यहाँ वहाँ सारे जगह पर लेके जाती है, डिलीवर करती है। कोल्ड चेन एक्सप्रेस यानी ये होता है उसके अंदर मेडिसिन्स, फ्रूट्स, यहाँ पर ये एग्जाम्पल के लिए दिखाया है, फ्लावर्स है। तो ये सारी चीज़ों को लिए अलग सा एक आ, उनके पास वैन होती है जो जिनमें से प्रोडक्ट सही सलामत और सही से और सही टेम्परेचर में उसको लेके जाया लेके जाया जाता है। तो ये चीज़ कोल्ड चेन एक्सप्रेस से होती है। और यहाँ पर देखेंगे सी टू सी एक्सप्रेस, ठीक है, तो यहाँ पर सी टू सी या कंपनी टू कंपनी है या कस्टमर टू कस्टमर भी हो सकता है, लेकिन company to company most of चीज़ें होती है या बिजनेस टू बिजनेस भी होता है, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे तो इनके सॉर्टिंग स्टेशंस कितने हैं यहाँ पर, ये 28 स्टेशन है। इनके एक्सप्रेस सपोर्ट व्हीकल है 5000। कमिटेड प्रोफेशन इनके है देखो साढ़े तीन हज़ार। डिस्ट्रिक्ट कवर करते हैं ये 766। लोकेशन है 60,000 प्लस। एयर गेटवेज है इनके 73 प्लस, ठीक है। तो इनके बारे में सारी चीज़ें यहाँ पर बताई हुई है। तो ये है इनके, और इनके क्लाइंट के नाम भी यहाँ पर है, what are clients है, ठीक है। तो ये सारे क्लाइंट्स है इनके, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो, तो ये सारी चीज़ें क्या बोलते हैं क्या नहीं उनके बारे में यहाँ पर ये लिखा गया है, ठीक है। उनके क्लाइंट क्या इसके बारे में बताते हैं, ठीक है। तो ये कमेंट्स भी उन्होंने यहाँ पर डाले हुए हैं। तो ये है कंपनी का मेन बिजनेस, और ये कंपनी को क्यों लिया क्या है उसका यहाँ पर फंडामेंटल चीज़ें देख लेते हैं। तो फंडामेंटली स्टॉक आपको नज़र आएगा, देखो तेरह सौ, साढ़े तेरह सौ यानी तेरह सौ तीस का भाव है, ठीक है। और बारह सौ या one thousand two hundred ninety four, ठीक है, उतना ये लो मार के अभी ये लो के आसपास है या ज़्यादा बढ़ा नहीं है। उन्नीस सौ या दो हज़ार के आसपास का ये स्टॉक हुआ था एक साल के अंदर, वहाँ से ये गिरावट देके यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। तो ये एक रीज़न होता है स्टॉक को लेने का, क्योंकि मुझे लो के आसपास के स्टॉक अच्छे लगते हैं। दूसरा रीज़न है मार्केट कैपिटल इतना भी लो नहीं है और ज़्यादा भी नहीं है, तो अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है बिजनेस के हिसाब से मुझे इसमें। करंट प्राइस कम है और बुक वैल्यू फ़िलहाल ये एक चीज़ नेगेटिव है। डिविडेंड भी देती है कंपनी, ये एक चीज़ अच्छी है। थोड़ा बहुत तो डिविडेंड आपको कमाने के लिए या आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। और स्टॉक का पी थोड़ा ज़्यादा लो भी नहीं है, ज़्यादा हाई भी नहीं है, तो मिडल में है ये इसका स्टॉक का P. R O C R O E ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी है, ठीक है। रिटर्न्स काफ़ी अच्छे जनरेट करती है कंपनी। और फेस वैल्यू अभी वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो फेस वैल्यू भी कम है इसका, ठीक है। और एक साल में ये स्टॉक जो है तो देख सकते हो काफ़ी गिर के यहाँ पर नीचे की तरफ आया है, यानी ये जो इसका हाई था ये अठारह सौ उन्नीस सौ का, वहाँ से ये गिर के आया है, ठीक है। तो ये गिरावट में ही अभी अभी फ़िलहाल मिल रहा है। और तीन साल की बात करेंगे तो तीन साल में भी देख लो सात सौ या पौने आठ सौ, नौ या आठ सौ के आसपास था ये। आठ सौ से ये बाईस सौ तेईस सौ तक गया था, ठीक है। तो वहाँ से ये स्टॉक गिर के समझ लो आधा हो गया, आधा के आसपास है। और पाँच साल में देखेंगे तो देखो पाँच साल में भी फाइव एटी फोर के भाव पे मिल रहा था ये स्टॉक, दो हज़ार अठारह की बात है।
2018 में 584 पे मिल रहा था, उसके बाद यहाँ पर ये थोड़ा और गिरा था, ठीक है, साढ़े ये 525 तक भी आया था, ठीक है। तो काफ़ी कुछ यहाँ पर इसने डाउन साइड भी दिखाया था, लेकिन उसके बाद ये काफ़ी अच्छे से ग्रो हुआ। इसने तीन चार गुना पैसा बनाया, फिर कुछ लोगों ने इसमें प्रॉफिट बुक कर लिया, इसमें प्रॉफिट ले लिया, यानी चार गुना होने के बाद पैसा तो वहाँ से उन्होंने बेच के फिर ये स्टॉक थोड़ा नीचे की तरफ आपको देखने मिल रहा है। तो फिलहाल जो लॉन्ग टर्म के हैं वही लोग इसके अंदर टिके हुए हैं फ़िलहाल तो अभी। और 10 साल की बात करेंगे तो 10 साल में ये देखो 345 का ये स्टॉक मिलता था। 345 से भी जिसने होल्ड किया उसको, उसने भी इसमें काफ़ी कुछ पैसा इसमें कमा के फिर से बेच के लोग कुछ इसमें से निकल गए हैं। तो इस वजह से थोड़ा सा ये डाउन पे अभी या आधा स्टॉक का भाव हो गया है। और यहाँ पर देखेंगे मैक्स की बात करेंगे तो मैक्स में ये 286 का था, तो 286 से भी ये स्टॉक देखो 9-10 गुना हो गया था 2016 के बाद, ठीक है। तो इसमें 2016 से ही है डेटा, यहाँ पर भी देख सकते हो 2016 से ही है और 2016 ही इसका हाई, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उसको वहाँ से ये मार्केट में आई है, उससे ज़्यादा इसको हुआ नहीं है, ठीक है। तो वही है इसके रिटर्न। और फिलहाल ये जो स्टॉक है ये सबसे अच्छी चीज़ है इसके अंदर कि ये ऑलमोस्ट डेट फ्री है। डेट फ्री यानी ये कंपनी थोड़ा कर्ज मुक्त है या कर्जा कम है, तो ये चीज़ है इसके अंदर। तो और ये रिटर्न अच्छे दे रही है, आर ओ ई इसका अच्छा है, हेल्दी डिविडेंड भी दे देती है, डिविडेंड भी अच्छा दे रही है कंपनी। लेकिन दो चीज़ें नेगेटिव है, इसका बुक वैल्यू है और एक है इसका पुअर सेल्स ग्रोथ पाँच साल का। तो सेल्स ग्रोथ पाँच साल का एक चीज़, ये दो चीज़ें इसमें ख़राब है। और ये लॉजिस्टिक इंडस्ट्रीज़ के अंदर आती है, ठीक है। और इसके अंदर टॉप पे कंपनी आ रही है कंटेनर, ठीक है, कंटेनर कॉर्प कॉरपोरेशन, ये भी स्टॉक हुआ करता था मेरे पास। और यहाँ पर देखेंगे forty one thousand nine hundred ninety two crore का मार्केट कैपिटल है। टीवीएस सप्लाई ये जस्ट अब भी आया था, इसका आईपीओ आया था, ठीक है। और ऑल कार्गो ये थर्ड नंबर पे आ रही है। ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन ये फोर्थ पे, वीआरएल लॉजिस्टिक ये भी स्टॉक हुआ करता था, इसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। और TCI express उसके बाद यहाँ पर नीचे यहाँ पर आपको नज़र आएगा, ठीक है। तो फिर बाद में गेटवे डिस्ट्रीब्यूशन है, डिस्ट्रिक्शन है, और ये इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो ये इसका मार्केट कैपिटल में ये फ़िलहाल तो ये नीचे की तरफ है, लेकिन ये छठे नंबर पे, उससे नीचे भी और एक कंपनी है। और हम देखेंगे इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स, तो रिजल्ट्स में आपको नज़र आएगा, देखो ये 2020 से जो क्वार्टरली रिजल्ट है इसके, तो 213 करोड़ से लेके 320 करोड़ तक ये कंपनी का सेल्स में ग्रोथ देखने मिला है। और 23 करोड़ का प्रॉफिट किया था 2020 में, अभी 36 करोड़ का कर रही है। तो प्रॉफिट ग्रोथ देखने मिला है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है, बट ग्रोथ देखने मिल रहा है। और प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे तो देखो ये कंपनी 2017 से इसका डेटा शो हो रहा है सेल्स का, तो साढ़े सात सौ करोड़ से लेके साढ़े बारह सौ करोड़ तक, तो ये एक अच्छा ग्रोथ देखने मिल रहा है लगभग यहाँ पर पाँच छः साल के अंदर। और यहाँ पर इसका अगर हम देखेंगे नेट प्रॉफिट तो 37 करोड़ से लेके यहाँ पर 139 करोड़, तो यहाँ पर ये चीज़ ग्रोथ हमको देखने मिली है इसके प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, यानी 37 से डायरेक्ट 139 करोड़ तक ये ग्रो हुआ है इसका नेट प्रॉफिट, तो ये चीज़ अच्छी है। और साथ में अगर हम देखेंगे पाँच साल से कंपनी 17% सालाना रिटर्न दे रही है, इन्वेस्टर को नुकसान नहीं करा रही है, सभी इन्वेस्टमेंट जो होती है उससे बेहतर रिटर्न तो यहाँ पर ये 17% साल के रिटर्न दे रहा है, ठीक है। पाँच साल से तीन, तीन साल से 19% सालाना रिटर्न दे रहा है, एक साल से 30% का माइनस में रिटर्न है, तो 30% का नुकसान कराया है ये स्टॉक ने इन्वेस्टर का एक साल में। तो फिलहाल अभी ये अच्छा अपॉर्चुनिटी में मुझे मिला है, इसलिए मैंने ये स्टॉक में एंट्री ले ली है। बैलेंस शीट की बात करेंगे तो बैलेंस शीट में ये देखो, ये सबसे अच्छा लगा इसमें मुझे। इसकी बैलेंस शीट देखेंगे तो देखो 652 करोड़ की बैलेंस शीट में इसका रिजर्व है। रिजर्व कंपनी के पास पैसा रिजर्व में 652 करोड़ का है और 11 करोड़ का सिर्फ लोन है। तो ये लोन कभी भी नील करके कंपनी कम्प्लीटली ज़ीरो डेट हो सकती है, ठीक है। और अगर हम देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो प्रमोटर के पास देखो 69.61% के शेयर्स है, अभी भी सबसे ज़्यादा शेयर्स प्रमोटर के पास ही है। फॉरेन के इन्वेस्टर का भी ये स्टॉक में इन, इन्वेस्टमेंट है और उन्होंने इन्वेस्टमेंट बढ़ाते आई है। देखो 2022 से, दिसंबर 2022 से फॉरेनर्स इसमें पैसा बढ़ाते आ रहे हैं।
और डी आई से थोड़ा बहुत कम करते हुए आ रही है। देखो डी आई थोड़ा थोड़ा बेचते हुए आ रही है, ठीक है। तो डी आई ने कम किया, लेकिन उनकी अभी भी होल्डिंग ज़्यादा ही है 8.84% की। प्रमोटर्स पब्लिक की यहाँ पर देखेंगे होल्डिंग, तो पब्लिक भी साढ़े अठारह प्रतिशत इसमें होल्ड किया है उन्होंने भी शेयर्स को। तो फिलहाल ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के हिसाब से मुझे तो काफ़ी बढ़िया नज़र आ रहा है इन सब चीज़ों को देखकर, तो इस वजह से ये स्टॉक को मैंने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है। तो ये मेरे पोर्टफोलियो में शामिल हो गया है और ये फ्यूचर में जो भी इसमें अपडेट आएगा वो भी चीज़ें मैं मेरे चैनल पे बताऊंगा वीडियो के थ्रू, और इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखो जो भी अपडेट ये स्टॉक में रहेगा। और ये लॉन्ग कितना लॉन्ग, काफ़ी लॉन्ग करने का मैं सोच के रखा है, और बीच में कोई भी चीज़ें इसमें ख़राबी आती है, कोई अच्छी चीज़ें आती है, वो भी अपडेट में ये चैनल पे दे दूंगा। तो वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.